Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends, आज का जो वीडियो है sixty seventh BPSC PT re exam 2022 के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। साथ ही साथ जो लोग सिक्सटी एट्थ बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग bihar special के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, जो फ्रिक्वेंटली बार बार बीपीएससी में प्रश्न पूछे जाते हैं। आप कह सकते हैं कि बीपीएससी का ये फेवरेट प्रश्न है। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी बीपीएससी से संबंधित कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जब सेशन समाप्त होगा तो इससे शेयर। फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस वीडियो में हम लोग sixty seventh BPSC PT re exam 2022 और सिक्सटी एट्थ बीपीएससी के लिए bihar special के महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। देखिए, ये जो प्रश्न है बीपीएससी का फेवरेट क्वेश्चन है और लगातार बीपीएससी के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सेशन आज के स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, प्लीज़ पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आज के सेशन का पहला प्रश्न पढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला धारवाड़ भूस्तरीय रचना वाला नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको आंसर पहले से पता है तो आप आंसर कमेंट बॉक्स में दे करके बताते चलिएगा। साथ ही साथ जो भी मैं एक्सप्लेन करूंगा उसको आप ध्यानपूर्वक जरूर सुनिएगा। इससे क्या होगा कि एक प्रश्न के साथ साथ आपके दो से तीन प्रश्न जो हैं कवर होते चलेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, प्रश्न में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला जो है धारवाड़ भूस्तरीय रचना वाला नहीं है। तो देखिए, इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा रोहतास। ध्यान से सुनिए, बिहार में भूस्तरीय रचना वाले जिले दक्षिण पूर्व बिहार में आते हैं, जबकि रोहतास जो है दक्षिण पश्चिम बिहार का भाग है और इस क्षेत्र में विंध्यन प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं। किस प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं? विंध्यन प्रकार की चट्टानें जो हैं पाई जाती है। बिहार में विंध्यन क्रम की चट्टान जो है ये कैमूर और सोन नदी घाटी यानी कि रोहतास में पाई जाती है। राइट आंसर इसका रोहतास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दूसरा प्रश्न कि हजारीबाग में बिहारी स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस का सोलहवां अधिवेशन कब हुआ था। तो सबसे पहले तो प्रश्न इस प्रकार से पूछा जा सकता है कि बिहारी स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस का सोलहवां अधिवेशन कहाँ पर हुआ था। तो फ्रेंड्स, ये हजारीबाग में हुआ था। ठीक है, सबसे पहले आप लोग जान लीजिए कि बिहारी स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस का स्थापना जो है कब और किसने किया था। तो देखिए, इसका जो स्थापना है ये 1906 में किया गया था श्री कृष्ण सिंह और श्री तेजस्वी प्रसाद के द्वारा। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में असहयोग आंदोलन के दौरान 1921 में जो है बिहार स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस का सोलहवां अधिवेशन जो है यह हजारीबाग में आयोजित किया गया था। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा 1921 में। ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अगला प्रश्न है कि 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर यानी कि 2001 से लेकर के 2011 तक दर्ज की गई है। अब यहाँ पर आप लोग ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर पूछा गया है दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर। तो देखिए जो दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर थी वो 25.4% थी। यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर इसका डी जो होगा राइट आंसर इसका हो जाएगा। अच्छा, बिहार की जनसंख्या कितनी थी 2011 की जनगणना के अनुसार? तो ये जो जनसंख्या थी ये 10 करोड़, यहाँ मैं लिखता हूँ 10 करोड़ 40 लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन थी। वहीं अगर आपसे पूछा जाता कि दशकीय वृद्धि दर जो है ग्रामीण क्षेत्र में कितनी थी, तो ग्रामीण क्षेत्र में जो थी ये 24.3% थी और नगरीय क्षेत्र में यानी कि शहरी क्षेत्र में तो ये 35.4% थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न कि बिहार में सचिवालय की स्थापना जो है किस वर्ष की गई थी? बिहार में सचिवालय की स्थापना जो है यह किस वर्ष की गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए बिहार में सचिवालय की स्थापना 1912 में की गई थी। कब की गई थी? 1912 में की गई थी। बिहार राज्य का सचिवालय पटना में अवस्थित है, जो राज्य का प्रशासनिक केंद्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा कि डुंगेश्वरी पहाड़ियाँ बिहार के किस जिला में अवस्थित है? डुंगेश्वरी पहाड़ियाँ, बताइए आंसर इसका क्या होगा? तो देखिए डुंगेश्वरी हिल्स जो है फ्रेंड्स, यह जिसे महाकाल गुफाओं के रूप में भी जाना जाता है, बिहार में बोधगया के पास स्थित है। इस पहाड़ी पर एक गुफा है जो कई मंदिरों और प्राचीन स्तूपों से घिरा हुआ है। माना जाता है कि यही गुफा है जिसने छः सालों तक भगवान बुद्ध की रक्षा किया था। राइट आंसर इसका गया हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six. Friends please video को लाइक कर दीजिएगा। देखिए छठा प्रश्न है कि बिहार में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन कब आयोजित किया गया था? अच्छा, पहला अधिवेशन जो है ये 1912 में बांकीपुर पटना में किया गया था, जिसकी अध्यक्षता आर एन माधोलकर ने किया था। दूसरा अधिवेशन जो है पूछा गया है प्रश्न में, ये गया में आयोजित किया गया था। कहाँ पर किया गया था? गया में किया गया था और ये फ्रेंड्स 1922 में किया गया था। ऑप्शन नंबर इसका डी जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसकी अध्यक्षता जो है चितरंजन दास ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न हमारा कि कोपेन की जलवायु वर्गीकरण के अनुसार दक्षिण बिहार की जलवायु किससे प्रदर्शित की जा सकती है? यहाँ पर प्रश्न में पूछा गया है दक्षिण बिहार की जलवायु, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए कोपेन की जलवायु वर्गीकरण के अनुसार अगर हम बात करें उत्तरी बिहार की जो जलवायु है उसको किससे प्रदर्शित किया जाता है, तो उत्तरी बिहार का जो है इसको सी डब्ल्यू जी से जो है प्रदर्शित किया जाता है। प्रश्न में दक्षिण बिहार पूछा गया है तो इसका जो है ए डब्ल्यू से जो है प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, वहीं अगर आपसे पूछा जाता कि, आ, कि फ्रेंड्स त्रिवार्था, ठीक है, त्रिवार्था के अनुसार यहाँ मैं लिखता हूँ ट्रिवार्था के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार उत्तरी बिहार की जलवायु को किससे प्रदर्शित किया जाता है? तो उत्तरी बिहार की जलवायु को सी ए डब्ल्यू से, और दक्षिण बिहार का जो है ये किससे? तो ए डब्ल्यू से इसको भी जो है प्रदर्शित किया जाता है। और कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार दक्षिण बिहार का जलवायु जो है ये भी ए डब्ल्यू से प्रदर्शित किया जाता है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि अनुपम झील जो है बिहार के किस जिला में स्थित है? अनुपम झील, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए अनुपम झील जो है फ्रेंड्स यह किस जिला में है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स अनुपम झील जो है यह कैमूर में स्थित है। कहाँ पर है? कैमूर में स्थित है। यह झील कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य की सीमा में स्थित है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी हो जाएगा, कैमूर। ठीक है, कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है, ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि बिहार सोशलिस्ट पार्टी की विधिवत स्थापना किस वर्ष हुई थी। अब यहाँ पर प्रश्न को जरा ध्यान से आपको समझना है। विधिवत स्थापना पूछा गया है किसकी? तो बिहार सोशलिस्ट पार्टी की। तो देखिए वर्ष 1931 में, यहाँ ध्यान से सुनिए, वर्ष 1931 में जो है गंगा शरण सिंह, जयप्रकाश नारायण, फूलन प्रसाद वर्मा, अब्दुल बारी, राहुल सांकृत्यायन तथा अंबिका सिन्हा के द्वारा बिहार सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना के लिए एक समूह बनाया गया। अन्य सदस्यों में रामवृक्ष बेनीपुरी, गंगा शरण सिंह, योगेंद्र शुक्ल, अब्दुल बारी, कर्पूरी ठाकुर और बसावन सिंह थे। जबकि मई 1934 में जो है पटना में आचार्य नरेंद्र देव की अध्यक्षता में बिहार सोशलिस्ट पार्टी की विधिवत स्थापना हुई थी और इसके सचिव जयप्रकाश नारायण जी थे। तो यहाँ विधिवत पूछा गया है तो 1934 इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, देखिए क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा कि बिहार के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा जिला जो है नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता है। तो देखिए सबसे पहले तो जानिए कि नेपाल के साथ सीमा साझा करने वाले टोटल कितने जिले हैं, सात जिले हैं। कौन कौन से हैं? तो सीतामढ़ी, किशनगंज, अररिया, सुपौल, मधुबनी, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, ये सभी जो हैं सीमा साझा करते हैं। किसके साथ? नेपाल के साथ। और प्रश्न में पूछा गया है कि नहीं करते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा फ्रेंड्स ये आपका अररिया तो है ही, सुपौल भी है, पूर्णिया, पूर्णिया जो है यह जो है फ्रेंड्स सीमा साझा नहीं करता है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पूर्णिया। ठीक है, सीतामढ़ी, किशनगंज, अररिया, सुपौल, मधुबनी, पूर्वी चंपारण और पश्चिम चंपारण जो है सीमा साझा करते हैं, जबकि पूर्णिया जो है नहीं करता है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से भारत के लिए राज्य में मौजूद यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है? बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। तो देखिए राइट आंसर इसका हो जाएगा महाबोधि मंदिर और नालंदा महाविहार, यानी कि ऑप्शन नंबर ई जो होगा उपर्युक्त में से एक से अधिक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में बिहार का जो नालंदा महाविहार पुरातात्विक स्थल है इसको वर्ष 2016 में और महाबोधि विहार या महाबोधि मंदिर को वर्ष 2002 में जो है इसको शामिल किया गया था। क्लियर? तो ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि लोटा विद्रोह जो है यह कब हुआ था, किस वर्ष हुआ था लोटा विद्रोह, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए लोटा विद्रोह जो है सबसे पहले जान लीजिए कि यह हुआ था कहाँ पर। तो लोटा विद्रोह जो है फ्रेंड्स यह हुआ था कहाँ पर, तो फ्रेंड्स यह हुआ था मुजफ्फरपुर में। कहाँ पर हुआ था लोटा विद्रोह? लोटा विद्रोह जो हुआ था मुजफ्फरपुर में हुआ था, ठीक है। अच्छा ये कब हुआ था ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आप ध्यान देंगे फ्रेंड्स, जो लोटा विद्रोह था यह जो था इसके बारे में जानिए। देखिए क्या हुआ था कि जेल के कैदियों ने मुजफ्फरपुर में पीतल के लोटा के स्थान पर मिट्टी का लोटा दिया जाने लगा, तो उन्होंने जो है जेल अधिकारियों के इस निर्णय का विरोध किया और कैदियों की सहानुभूति में पूरा मुजफ्फरपुर जिला आक्रोशित हो उठा। जनता की आवाज़ में इतना दम था कि अंग्रेज़ अधिकारी भी बढ़ते विरोध से सहम गए और कैदियों को फिर से पीतल का लोटा देना शुरू किया। इस विद्रोह को जो है लोटा विद्रोह के नाम से जाना जाता है। 1856 में जो है यह विद्रोह हुआ था। राइट आंसर इसका 1856 हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि पटना में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने प्रारंभ किया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए। तो देखिए ये जो शुरू हुआ था पटना में, यह 3 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को पीर अली खां के नेतृत्व में विद्रोह प्रारंभ हुआ था। पीर अली खां के नेतृत्व में, डेट भी याद रखना है आपको, 3 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को, ठीक है। उसके बाद पीर अली को 4 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को जो है इनको गिरफ्तार कर लिया गया था और फ्रेंड्स इनको जो है फांसी दे दी गई बाद में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि बिहार राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र की तुलना में समस्त वन्य क्षेत्र का प्रतिशत कितना है। तो देखिए ये जो प्रतिशत है यह सात दशमलव आठ चार प्रतिशत है, इसको आप याद रखेंगे कितना है, सात दशमलव आठ चार प्रतिशत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है कि रजौली वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये बिहार के किस जिले में स्थित है? रजौली वन्यजीव अभ्यारण्य जो है यह कहाँ पर है? तो यह नवादा में है। ऑप्शन नंबर इसका सी जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा नवादा। बिहार में एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान, जो कि पश्चिम चंपारण जिला में है। अच्छा उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य पूछा जाता है, उदयपुर, तो ये भी पश्चिम चंपारण में है, बेतिया में है यह, बेतिया के समीप, इसको भी ध्यान रखेंगे, उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि बिहार के उत्तर से दक्षिण की लंबाई और पूरब से पश्चिम की चौड़ाई कितनी है। ये प्रश्न बहुत ही अच्छा है और पूछा जाता है बार बार। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो सबसे पहले तो आप ध्यान रखेंगे, प्रश्न को ध्यान से पढ़ेंगे। सबसे पहले पूछा गया है कि उत्तर से दक्षिण और फिर पूछा गया है पूरब से पश्चिम। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, पूछा गया है कि बिहार की उत्तर से दक्षिण की लंबाई और पूरब से पश्चिम की चौड़ाई कितनी है। तो देखिए यहाँ पर ध्यान देंगे कि लंबाई जो है यह उत्तर से दक्षिण 345 किलोमीटर है और चौड़ाई जो है ये पूर्व से पश्चिम चार सौ तिरासी किलोमीटर है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। लंबाई जो है उत्तर से दक्षिण ये 345 किलोमीटर है और पूर्व से पश्चिम चौड़ाई जो है ये चार सौ तिरासी किलोमीटर है। अच्छा, समुद्र तल से औसत ऊंचाई कितनी है? तो ये भी इम्पोर्टेंट है, 173 फीट है। ठीक है, वहीं अगर मीटर में पूछेगा तो याद रखेंगे ये तिरपन मीटर हो जाए। ठीक है, समुद्र तट से दूरी लगभग कितनी है? तो लगभग 200 किलोमीटर है। क्लियर, चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि भागलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, देखिए फ्रेंड्स, बिहार में नमक सत्याग्रह का प्रारंभ जो है 15 अप्रैल 1930 में चंपारण एवं सारण जिलों में नमकीन मिट्टी से नमक बना करके किया गया। भागलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व महादेव लाल सराफ, दीप नारायण सिंह, रामेश्वर नारायण अग्रवाल, कैलाश बिहारी लाल एवं जहरूल हसन हाशमी के जो है नेतृत्व में हुआ था। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि महादेव लाल सराफ दिया गया है और दीप नारायण सिंह है। ठीक है, रामेश्वर नारायण अग्रवाल का भी यहाँ पर देखिए नाम जिक्र किया गया है। तो उपयुक्त में से एक से अधिक जो है फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि सन उन्नीस सौ उनचालीस में बिहार में अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था। तो उन्नीस सौ उनचालीस में बिहार में अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व जो है यह किसने किया था? तो राहुल सांकृत्यायन ने किया था। किसने किया था? राहुल सांकृत्यायन ने किया था। Option number C correct answer हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला जो है कोसी प्रमंडल के अंतर्गत नहीं आता है। बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। सबसे पहले जान लीजिए कि बिहार में टोटल कितने प्रमंडल हैं, तो नौ प्रमंडल हैं। ठीक है, कोसी प्रमंडल में कौन कौन से जिला आता है? तो देखिए कोसी प्रमंडल में जो है सहरसा, सुपौल और मधेपुरा आएगा। अररिया जो है ये नहीं आता है। ठीक है, अररिया जो है यह किस प्रमंडल में आएगा? तो अररिया जो है यह आएगा पूर्णिया प्रमंडल के अंतर्गत। ठीक है, पूर्णिया प्रमंडल के अंतर्गत। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे अगला प्रश्न है फ्रेंड्स हमारा कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार बिहार में प्रति व्यक्ति बिजली की खपत कितनी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह, याद रखेंगे। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? 350 किलो वाट आवर, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका ए जो होगा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 21 नंबर। देखिए क्वेश्चन नंबर 21 है फ्रेंड्स हमारा, थोड़ा सा छोटा कर देता हूं ताकि आपको प्रश्न जो है सभी स्पष्ट दिखाई दे। हाँ देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले में सबसे ज़्यादा जनघनत्व दर्ज किया गया? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। सबसे पहले तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको बिहार का जनघनत्व ध्यान रखना है। तो बिहार का जो जनघनत्व है ये कितना है? तो 1106 प्रति वर्ग किलोमीटर है, ठीक है, 1106 प्रति वर्ग किलोमीटर है, 1106 क्लियर। 2011 की जनगणना के अनुसार मैं बता रहा हूँ। और सबसे यहाँ पर ज़्यादा जो है जनघनत्व दर्ज किया गया शिवहर में। शिवहर में कितना है? तो 1880 है, ठीक है, जो कि बिहार से देखिए ज़्यादा है, ध्यान रखेंगे। और सबसे कम अगर पूछेगा न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला तो ये कैमूर है। कैमूर में कितना है? तो 488 है, ठीक है। चलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा शिवहर। उसके बाद दूसरे नंबर पर है पटना का जनघनत्व, तीसरे में दरभंगा का है, चौथा में वैशाली और पांचवा में बेगूसराय। तो ये टॉप फाइव याद रखेंगे। चलिए उसके बाद देखिएगा अगला प्रश्न कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण पहली बार किस वित्तीय वर्ष के लिए प्रकाशित किया गया था? बताइए किस वित्तीय वर्ष के लिए जो है पहली बार प्रकाशित किया गया था बिहार का आर्थिक सर्वेक्षण? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, बिहार सरकार ने वार्षिक आर्थिक सर्वेक्षण वित्तीय वर्ष 2006-7 के लिए प्रस्तुत करना शुरू किया और आर्थिक सर्वेक्षण जो है फ्रेंड्स इस वर्ष का 2021-22 का जो है यह क्रम कौन सा है? तो इसका यह सोलहवां आर्थिक सर्वेक्षण है, ठीक है, सोलहवां आर्थिक सर्वेक्षण है 2021-22 वाला, इसको भी आप जरूर ध्यान रखेंगे। चलिए राइट आंसर इसका 2006-7 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पटना सचिवालय गोलीकांड की घटना जो है यह कब घटित हुई थी? यह आपको डेट सहित याद रखना है। तो देखिए यह घटना जो है यह घटित हुई थी 11 अगस्त 1942 को, ठीक है, 11 अगस्त 1942 को हुई थी। और इसमें जो शहीद हुए थे उनका भी नाम आपको याद रखना है, ठीक है। देखिए कौन-कौन लोग थे जो शहीद हुए थे, तो ये शहीद उमाकांत प्रसाद सिंह थे, शहीद रामानंद सिंह, शहीद सतीश प्रसाद झा, शहीद जगपति कुमार, शहीद देवीपद चौधरी, शहीद राजेंद्र सिंह, शहीद राम गोविंद सिंह। कितने टोटल व्यक्ति थे तो याद रखेंगे ये टोटल जो थे कितने लोग थे फ्रेंड्स, तो टोटल जो थे ये छः, सात लोग थे, ठीक है। कितने लोग थे? टोटल सात लोग थे, सात लोग थे। इनका नाम भी याद रखना है। और यह घटना जो है यह 11 अगस्त 1942 को हुई थी। ऑप्शन नंबर सी जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है ट्वेंटी फोर नंबर कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय पटना का आयुक्त यानी कि कमिश्नर कौन था? तो फ्रेंड्स उस समय विलियम टेलर था। और पटना में अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था यह किसके नेतृत्व में शुरू हुआ था? तो पीर अली खां के नेतृत्व में। इसको भी ध्यान रखेंगे, विलियम टेलर जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। 25 नंबर देखिए कि मुंगेर को अपनी राजधानी बनाने वाला पाल शासक कौन था? अच्छा, पाल वंश की स्थापना किसने किया था? तो इसकी स्थापना जो है गोपाल ने किया था। किसने किया था? गोपाल ने किया था। और मुंगेर को राजधानी बनाने वाला जो पाल शासक था ये देवपाल था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी फतुआ के पास जो है गंगा में मिलती है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कौन सी नदी जो है यह फतुआ के पास गंगा में मिलती है? तो देखिए यह नदी पुनपुन नदी है। पुनपुन नदी जो है यह छोटा नागपुर पठार पलामू झारखंड से निकल करके बिहार के औरंगाबाद जिले में प्रवेश करती है और पटना जिले के फतुआ के समीप आकर के यह गंगा में मिल जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए पुनपुन हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 27 नंबर कि बिहार में लोकसभा के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं, यानी कि लोकसभा की सीटों की संख्या कितनी है? तो लोकसभा सीटों की संख्या जो है ये 40 है। वहीं अगर राज्यसभा पूछा जाता तो राज्यसभा का जो है 16 है। क्लियर। विधानसभा का 243 है और विधान परिषद का कितना है आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि मुजफ्फरपुर, दरभंगा, चंपारण जिला में कौन सी मिट्टी अधिकांशतः पाई जाती है? बताइए इन जिलों में कौन सी मिट्टी अधिकांशतः पाई जाती है? तो फ्रेंड्स ये पाई जाती है नवीन जलोढ़क मिट्टी। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नवीन जलोढ़क मिट्टी पाई जाती है। गंडक, बूढ़ी गंडक, बागमती आदि नदियों द्वारा प्रत्येक वर्ष जो है बाढ़ के पानी से जो मलबे गाद के निक्षेपण से नवीन जलोढ़ मिट्टी का निर्माण होता है, यानी कि खादर मिट्टी का निर्माण होता है। और यह मिट्टी धान, गेहूं, पटसन, गन्ना जैसे फसलों के उत्पादन में सहायक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में गंगा के किनारे स्थित जिलों की संख्या कितनी है? बिहार में गंगा के किनारे स्थित जिलों की संख्या टोटल कितनी है? तो टोटल जो है बारह जिले हैं। कौन कौन से हैं? तो ये जिला है सारण, बक्सर, भोजपुर, पटना, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, लखीसराय, मुंगेर, खगड़िया, भागलपुर और कटिहार। तो ये बारह ज़िले हैं। और बिहार में गंगा नदी जो है सबसे लंबी कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स यह पटना ज़िला में है, ठीक है, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। चलिए दूसरा नंबर भागलपुर का आता है। तो राइट आंसर इसका कितना हो जाएगा? राइट आंसर इसका बारह हो जाएगा।
उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है? तो मुंगेर जो में जो है यह भीम बांध वन्यजीव अभ्यारण्य है। ठीक है, वाल्मीकि मैंने आपको बताया कि पश्चिम चंपारण में है, याद रखेंगे कहाँ है ये भीम बांध, तो फ्रेंड्स यह मुंगेर में है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये प्रश्न आपके लिए है कि बिहार की सीमा से लगने वाले भारत के राज्यों की संख्या कितनी है? इसका आंसर फ्रेंड्स आप कमेंट करके बताइए और अपना जरा स्कोर मुझे बताइएगा कि इन तीन इन तीस प्रश्नों में से कितने प्रश्नों का आंसर जो है आपने स्वयं दिया है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, यह सेशन कंटिन्यू चलेगा और फ्रेंड्स प्लीज़ इसे शेयर कर दीजिएगा।